Anamayam के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। अक्सर लोग जो योग अभ्यास करते हैं, जिम करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ का ध्यान नहीं देते हैं। आज मैं वो आपको बताने जा रहा हूँ, warm up and cooling down. बाद में कूलिंग डाउन और पहले वार्मअप बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जिस प्रकार आपने कभी सुना होगा कि गाड़ी को जब हम स्टार्ट करते हैं तो कुछ देर के लिए उसको स्टार्ट रहना चाहिए और उसके बाद में फिर हमें गाड़ी को चलाना चाहिए, जिससे कि उसके इंजन पर बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है और वो बेटर रहता है। उसी तरह हमारा शरीर है, शरीर को भी जब हम एक्सरसाइज करने जाएं, उसे बहुत ज़्यादा हम यूज करें तो उससे पहले शरीर को थोड़ा सा गर्म यानी कि वार्मअप कर लेना चाहिए। तो वार्मअप के लिए ये सीरीज मैं लेके आया हूँ जिसमें तीन वीडियोज़ होंगी। पहला सूक्ष्म व्यायाम, दूसरा वार्मअप एक्सरसाइजेज और तीसरा कूलिंग डाउन। आज मैं आपको सूक्ष्म व्यायाम के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले किसी भी आसन में बैठ जाएं। मैं सुखासन में बैठा हूँ और सुखासन में बैठने के पश्चात शुरू करते हैं हम हाथों से। अपने हाथों को सीधा कीजिए, एक मुट्ठी बनाइए और मुट्ठी बना के और इस तरह से अपने हाथों को घुमाइए। दूसरा, फिर हमें यहाँ से यहाँ से फिंगर टिप्स को बेंड करना है और अंगूठे को हमें इस तरह रखना है और हमें अपनी कलाइयों को घुमाना है। तीसरा, हमें ये जो फिंगर टिप्स हैं, फर्स्ट वाली फिंगर टिप है, यहाँ से अपने हाथों और उंगलियों को इस तरह से मोड़ना है और हमें इस तरह से हमें घुमाना है टाइट करके, और ये तीनों चीज़ें हमें 10-10 बार करनी है। इसके बाद हमें कलाई की, रिस्ट की हमें नॉर्मल घुमाना है, 10 बार सीधा और 10 बार उल्टा। उसके बाद हमें ऊपर की तरफ आना है। एल्बोज का जो हमारा बैंड है इसको हमें ओपन करना है। स्पाइन को बिल्कुल सीधा रखिए और इस तरह से इसको 10 बार कीजिए। इसके बाद हमें शोल्डर्स पे आना है। फिंगर टिप्स को शोल्डर्स पे रखना है, 10 बार आगे की तरफ घुमाना है और फिर उसके बाद 10 बार हमें पीछे की तरफ घुमाना है। इसके बाद हमें सर से शुरू करना है। एक हाथ को इस तरह होल्ड करके और अपने सर से हमें प्रेशर देना है हाथ के ऊपर और हाथ से प्रेशर देना है सर के ऊपर।
इस तरह से। प्रेशर सर का उस तरफ और हाथ का इस तरफ, इस तरह से। इंटरलॉक करके उंगलियों को पीछे लेके जाएंगे और सर से पीछे प्रेशर देंगे और हाथों से आगे प्रेशर देंगे। इसी तरह से हमें सामने। उसके बाद हमें अपनी गर्दन को क्लॉकवाइज घुमाना है, आराम आराम से थोड़ा दस बार और फिर एंटी क्लॉकवाइज दस बार। दोबारा से गर्दन को हमें एक तरफ लेके जाना है और यहाँ पे रोकना है, वापस फिर दूसरी तरफ रोकना है। पाँच पाँच बार हमें एक तरफ करना है, यानी टोटल दस बार हमें गर्दन को मूव करना है। इसके बाद हमें पैरों की एक्सरसाइज करनी है। इस तरह से अपने एक पैर को आगे की तरफ निकालिए और पैर को इस तरह से घुमाइए, फिर दूसरी तरफ दस दस बार। उंगलियों में खिंचाव होना जरूरी है, पैरों की उंगलियों में। इसी तरह से फिर दूसरा पैर दस दस बार clockwise and anti clockwise. फिर हमें घुटनों को थोड़ा बेंड करना है और दोनों घुटनों को पैर थोड़े से दूर रखने हैं, नीचे पंजे थोड़े दूर रखने हैं और घुटनों को मिला लेना है। और मिलाने के बाद हमें घुटनों को इस तरह से आराम आराम से दस बार घुमाना है और फिर इस तरफ हमें दस बार ही घुमाना है। इसके बाद हमें कमर को, कमर को यहाँ से होल्ड करेंगे और होल्ड करने के बाद कमर को इस तरह से हम अपना घुमाएंगे दस दस बार क्लॉकवाइज एंड दस बार एंटी क्लॉकवाइज। ये हमारी वार्म अप और कूलिंग डाउन सीरीज में पहली वीडियो सूक्ष्म व्यायाम। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए सादर प्रणाम, आरोग्यवान भवतु।